हेलो फ्रेंड्स विल्गू ट्रेवन दा मिसंट अरो मेडिकेट में आपका स्वाव्याते मिले स्वारी डिश्टल मार्गेटर आज हम आगे हैं लिक्टिंग मार्गेटिंग कोर्स के कम्प्लीट सीरीज में लेसन 13 वाट टू पोस्ट अं लिंक्डिंग यानि कि कि हैं और अपना कि बिजनिस में कि नहीं रहें कि आपक्ष़ और कि किस किरीनी पे पिए नहीं कि अपर आता है कि तो पाते हैं कि इस पकार से हम एक बड़िया करना सकते हैं followers और connections के बीच में तो यह सभी करने के लिए हमें पता होना चाहिए कि LinkedIn पर हमें क्या चीज़ पोश्ट करने चाहिए ऐसे professional social media platform पर इस चीज़ के बारे में हमें completely मालुम होना चीज़ तो इसी के बारे में step by step बात करेंगे तो चलिए मैं आपको एक नई दोना यहां पर हम 20 टिप्स आपको बताने वाले हैं कि आप LinkedIn पर किस तरह से कर सकते हो तो चलिए फ़र्श यह पॉश्ट ठीपोश्ट he skipped आपको इस पकार से पॉश्ट करना ही कि आपकी growth के लिए खियक हो य忘 Entre आपकर पोश्ट कर सकते हो आपके leaders के लिए help हो उसाथ भी साथ जो चीज़ जो लोग नई चीज़ सीखना साथे। कुछ भी नई चीज़ सीखना साथ है उनके लिए इस पगार कि आपको पोश्ट करनी है साथ ही साथ कुछ रियर्केट करनी है जो सबसे ज़्यादा लो बग अच्छीब करना चाहते हैं अपनी लाइफ में और इस पकार से लेट उड़ती है आपके पास आपस देनी से के साथ ही वो क्या आपकी पोश्ट से क्या चीज़ चीज़ रही है उसके लाइफ में क्या चेंज़ेंगे अपनी पोश्ट के तुछ दिने वाले हो तो यह सबी चीज़ें और इसे बिजनेस में के लिए दोनों के लिए वह ज़रूरी हो जाती है कि किस पकार से हम यहाँ पे अपने पोश्ट के लिए ग्रोथ एक लगा सकते हैं इस पकार का है यह जाज़ादा कस्टूमर्स को साच आप पर सब्सक्राइब आप लिए इंस्पार बाता है यह जब भी आइडिकल्स की बात आती है तो हमें सा लिंग्डिन पर आपको इस पकार की चीज़ लिए जो लोग को इंस्पार कर सके बढ़िए इस पेसर दे सके और साथ ही साथ आपको को सिस करनी है कि परस्ट बिए यूजर से नहीं उडियल साप साइट हो पाए और आप से कम्प्लिटली अट्रैक्ट होने के साथ ही साथ आपकी सर्विस्स को ले पाए तो इस चीज़ का में ध्यान रखना वाद देने के साथ इसी के साथ इस फैक्ट में बताया जाता है कि वेस्ट कंटेंड निल्गिंट प आपको पोश्ट करनी है इस तो आपको अपने परस्नल एक्सप्रियंस अपने ऐटीकल इस फिपस यहां पर इस पर को बतानी चाहिए कि आपने लाइप में किस पागाह से की से एक करतें सबीट जो कर आप कमप्लिट ली परस्नल एक्सप्रेंस दोगे तो यहां पर स्वार टश मिलेगा और साथी साथ आप अपडेट रहे पाऊगे और नहीं अपरचनिटीज को एक्सप्लोर कर पाऊगे और एक सही कनिक्सन यहाँ पर क्रेट कर सकते हो तो इस चीज़ का आपको हमें साथ धियान रखना है चलिए नेक्स टेड़ सेर बन आफ यह ब्रांड इस्टोर कि हैल्प से यहाँ पर बहुत साथ चीज़ें हो सकती तो देन इसी तरीके समय जाना होगा जो बात करनी होगी कि क्या कि वेल्यूज हम दे सकते हैं बिजनेस सुनर को उनके बिजनेस में और किस पकार से हम अपने ब्रांड इस्टोरी को एपील कर सकते हैं ओडियन्स के जाऔर पर आपने डियुद्डे चंजस करी आप इस तरह से लोग के सामने पर कुमिनिकेशन के साथ कर सबसादे हो के में इस प्रांड के स्टोरी को बताते हो तो यहाँ इस यहाँ पर और रहते हैं चलिए नेक्स्त टेंदश एड और और अंड अक्सर कहा जाता है जब भी कि आपको लिंडिन पर पोश्ट करना है तो आपको यहां पर एक टिप या फिर एक आइडिया को लोग के वीच में रखना होगा सेयर करना होगा क्योंकि ज़्यादा ज़्यादा लोग वैलुबल इंफरमिसन मिलेगी तो वही लोग आपसे जोड़ना चाहेंगे तो इस चीज का में ध्यान रखना होगा कि उनकों से हम टिप्स और आइडियास दे सकते हैं ज़्यादा लोग हैं हमाई ओडियंस के लिए उसपूल हो और वो कंप्लीटली हमसे ऑथनिटिक हमें कनिक्टेड हो पाई और उनकी लाइफ में भूसी चीज़ें कर पाएं तो इस चीज़ के में ध्यान रखना होगा को उनकों से चीज़ें पोस्ट कर सकते हैं तो हम जो और के लिए से लेटेड इंफॉमेशन लोगों को दे सकते हैं कंप्पनीज की न्यूस दे सकते हैं जो लिए सोसल वीडियास कंपनी न्यूस हो गई या फिर जो भी और बी अलग सेक्टर्स की कं पोस्ट कर सकते हो चलिए नेक्स्ट एक सेर इंफो एबाउट जॉब आपने जिसी कि मैंने वी बात करी कि आप चाहें तो कुछ भी चीज़ें आपनी जॉब्स लेटेड आपनिंग के बारे में कुछ इंफरमेशन दे सकते हो या आप चाहते हैं आपकी और गानिशन में ए किस पगार के इंफोमेशन दे सकते हैं किस तरह से रिज्यू में बनाना है किस तरह से क्वालिटी मेंटेन या स्कील वेजन और जोना चाहिए यह सबी चीज़ें आपको इसी बुक चीज़ें करने चाहिए जो कम्प्लीटली लोग के बारे में लाइफ चेंजिंग और साथ आपको लिक्टने पर भी उसके वारे में कुछ ना कुछ थौट्स आपको आइडियाज आपको अपर चीज़ें यहां पर सेर करें चीज़ें क्योंकि जो भी चीज़ें आप पढ़ते हो उसके बारे में आप ज्यादर लोग को बताते हो बोलतों कि इस बुक को रिकमडेट मतलब यह है कि क्या-क्या मिडल इस्ट है आप चीजे चल रहे हैं लोगों को बदा होना चाहिए दिर इसी के बारे में आपको कुछ important चीजे देनी चाहिए लोग के बीच में share करना चीजे उसके बारे में सोचे और especially चलिए नेक्स्ट आप बात करने वाले इट टॉक आउड है अक्सर कहा जाता है कि हैविट के बारे में बात करना सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब को कॉन से ग्रेट होती है लॉंग टाइम के लिए हमाई हैविट की किस पकार से चीजे चेंज कर सकती है हमाई लाइफ में एक हैविट को किस पकार से बैलेंस कर सकते हैं लोग को हम बताएंगे तो उनके लाइफ में भी चेंज्ज होगा देनी के साथ ही बहुत चीज़ को रीट करेंगे और कंप्ली लेक्षविट के वारे में भी लोगों के से बोल सकते हैं चलिए नेक्स्ट है एज ये लींडिन पॉस्ट आइडिया शेर ग्रेट कॉइट अगर आप लिंडिन पे पोस्ट आइडिया देख रहा हो तो यहां पर सबसे बड़िया और ग्रेटेस्ट आइडिया यही रहेगा कि आप लोह के बीच में great quote यहां पर डाल सकते हो एक बढ़िया quotation डाल सकते हो which are डाल सकते हो मतलब घ्रेट गोल जो हता है वो आपका rescue होता है देने से साहती है और जो quote होते है उसल्म तरीके से लोगों को सोचने पर मजूर करते हुए completely नय हुए में लोग की thinking को motivate के साहत विचार लोग के मिल जाएंगे तो आप उस तरह के पोश्ट करेट कीजिए जहाँ ज़्यादा लोग आपसे कनेट होपाई और साथ-साथ एक इंसाइटफल कोईट आप लोग को देते हैं तो यहां पर एक बड़ी तरह से आपकी प्रॉपर वीच में कनेशन बनता है और आपकी ओडियेंस जिससे इंस्ट्रेशन होती है और आपको कम्प्लिटली डेवाई डेफ फॉलो करती है और चेक आउट करती है कि आप किस पर कास इचलिए नेक्स्ट एंड टैन है जो भी पोस्ट करते हैं तो आपको इध्यान रखना ही जो डिजिटल मार्किटर तो हमें इस तरह से हम images को completely post करते हैं तो आप हमें caption को भी share करना चाहिए और caption को भी जरूर लगाना चाहिए तो this day image और caption post जो है बहुत ज़्यादा push वह रही है लिंक्टिन algorithm में भी और different different social media algorithm भी इस तरह की चीज़ों को share करने की कौसिस करते हैं तो आपको इधियान रखना है किस तरह से आप क्रेट कर सकते हैं कस्टम images को जो एक इन्फोग्राफिक होती है आप कस्टम image का मतलब में आपको बता देता हूं एक दो से ज़्यादे images जो होती हैं वो custom images के लाती है तो इसे चीज़ का भी ध्यान रखना होगा साथी साथ इसे सेयर कर सकते हैं किस caption बनाकर completely अगर हम different way में हापे captions के यूज़ करते हैं images के बारें बताते हैं तो यहां पे भी बहुत बड़ी हाई chances होते हैं अक्सर आपने देखा हुआ कि बहुत से लोग जब भी पॉस्ट करेट करते हैं और साथी साथ आपने अक्सर देखा हुआ इंस्टाग्राम पे की बहुत सी पॉस्ट आती है पॉपॉलर है失क अक्सर कहा जाता है जब भी आप पउस्ट करो साथी साथ हाँ साथ जब भी पॉस्ट को नियुक्राइट प्लैटफॉर्म तयरे आप को धियान है कि हैम यूज्ज के और सकते हैं कि कहने का मतलग यहीं कि सबसे ज Warsam वह इंटेश्ट है किसी वह टपिक के बारे में और हम उसी से लेटड हैस्टेग लगाते हैं तो जाए-जाए-जाध ओडियेंस तक एक कंप्लिटली हैस्टेग लोग को मिल जाता है और यहां पर जब भी वह चीज़ सेर्च करते हैं तो आपकी चीज़े रिकंडेट होने वाले हैं 12, start a discussion on a topic you think is important, यहनी कहने का मतलब यह है कि आप को discussion start करना है, topic के वारे में जो आप चाहते हूँ यह बहुत important, तो आप अपना opinion share कर सकते हो, लोग का वारे में सुन सकते हो, और उन से किसी topic के वारे में बोल सकते हो, तो कहने का मतलब यही है कि किस तरह से हम discussion को remember कर सकते हैं, respectively बना सकते हैं, किस तरह के हमाई audience चीज़ें चाहती हैं, उनके वारे में हम रूफ टॉप पर बात कर सकते हैं, तो हम यहाँ पर discussion करने हैं चीज़ बन टूवन टॉप कर सकते हैं, और discussion में participate लेते हैं और ideas share करते हैं, और knowledge भी अपना बढ़ाने लगते हैं, तो इस तरह की चीज़ें आप नहीं नहीं चीज़ें करते हो, तो यहाँ पर भी आप समझ सकते हैं कि क्या क्या चीज़ें हम यहाँ पर लिखने पर पॉस्ट कर सकते हैं, चलिए नेक्स टेक 13, write out something people should avoid, आपको इन लोग के बारे में बात करना चाहिए, जो जिन लोग, जिन चीज़ों का हमें avoid करना चाहिए, अफसर कहा जाता है कि हर वरी everyone चाहते हैं, लिखना चाहते हैं, किसी चीज़ें करना भी चाहते हैं, यहां पर LinkedIn post के ideas हम यह बोल सकते हैं, कि अगर आप post के बारे में कुछ लोग के बारे में बताना चाहते हैं, क्या चीज़ें में नहीं करना चाहिए, बैड हैबिट्स बारे में बताना चाहते हैं, किस चीज़ें में avoid करना चाहिए, तो यह बहुत भी professional life से लेटेट होता है, साथ से दिक general life के भी एक इसू होता है, जो लोग के सामने हम solve कर सकते हैं, तो आप completely कहने के मतलब यही है, कि आप इसी चीज़ लगा सकते हैं, बता सकते हैं, किसी 5 चीज़ें जिनको आपका avoid करना चाहिए, कि पोश्टिंग के टाइम में लिडिन पर, क्यांकि चीज़ें होती है, साथ साथ की चीज़ें का ध्यान रखना होगा, कि हम किस पकार से completely किस तरी की चीज़ें का avoid करना चाहिए, क्या do हो सकते हैं, क्या don't हो सकते हैं, आपको इध्यान रखना है इस पकार की चीज़ें पोश्टिंग करने चीज़ें के लिए हमें मिल जाता है, जिसे मदर्श डे पर हमें स्टोरीज लगा सकते हैं, इसी तरीके से हम यहां पर एक आइडिया मिलने लगता है, इसी तरीके पर बहुत से content words होते हैं, जो engagement को build करता है, आपने देखा हुआ कि ओडियेंस भी इस तरह से चीज़ों से engage होती है, आपके landing पर तो आपको यहां पर एक औस चीज़ डाल सकते हैं, जिसे किसमस्दी आने वाला है, जो हम बनाते हैं, सभी के बारें पॉस्टिंग करते हैं, और एक नई आइडिया के बीच में लोगों के सामने share करते हैं, तो यहां पर लोगों का experience भी वड़ता है, knowledge भी वड़ता है, और बहुत सी चीज़ें आप से साथ जुड़ने लगती हैं, चलिए, next step 15 said something about your mentor, आप अपने mentor के वारे में बात कर सकते हैं, लोग के वारे में बता सकते हैं, क्योंकि हर एक चाहता है कि आपका रोल मोडल कौन है, उसके वारे में जाना चाहता है, तो अपना रोल मोडल के वारे में जुरू बताएगे लिंडिन पर, और साथी साथ अपने mentorship के इस पकार आपको appreciate करते हैं, क्याकि चीजें जो है आपकी परफाइल के वारे में बताते हैं, mentorship के वारे में बताते हैं, तो वो किस पकार से आपसे inspire, आप उन्होंने क्या चीज़ें चेंडिस करी, और आपको क्या चीज़ उसमें से जाद़ पसंद आई, तो यह यहां पर mentor के वारे में completely बोला गया है, कि अगर आपको अपने ideas share करने हैं, या फिर mentors के वारे में अपने audience को या अपने users को बताने हैं, तो आप यहां पर completely अपने mentor के वारे में टेलिंग कीजिए, और completely उन्हें step-by-step उनके वारे में बताई की कि किस तरह से mentor ने आपको यहां पर idea के साथ यहां पर help करिए, तो यहां के चीज़े सिखाया है, तो यह सभी चीज़ें हैं completely हम share कर सकते हैं, चलिए next is 16, effective LinkedIn content ideas create a poll, अक्सर कहा जाता है, अगर आप LinkedIn content ideas यहां पर बनाना चाहते हैं, तो आप एक simple way में अपने poll को यहां पर create कर सकते हो, क्योंकि पॉल जो है one of the newer way होता है, engage करना का audience को वहीं LinkedIn पर, इसे के साथ ही यहां पर बहुत साथ लोग कोस्टेंग से लेटेंट होते हैं, और साथ ही साथ यहां पर response भी देते हैं, क्योंकि पॉल जो होता है completely comments के तुरू काम नहीं करता है, पॉल से completely tick पर हिसाब से काम करता है, कि सिर्फ टिक करना रहता है, यहां पर पॉल करेंगे हैं, हमें response मिलेगा, इसे comments है और साथ ही साथ एंट्रेट कर पाएंगे अपनी audience को भी, तो आप इसली वे में LinkedIn पर जाएए हो, यहां पर पॉल करेंगे, different question कीजिए, जी कि selected questions भूजिए, तो यहां पर आपकी audience भी आपसे connect हो पाईगे, और completely engaged होने लगेगी, तो इस तरह से यहां पर हम चीज़े changes कर सकते हैं, पॉल यहां पर create कर सकते हैं, चलिए next day 17, write about a fear and how you are overcoming it, अक्सर हम कभी भी डर के बारें बात करते हैं, पहुंसे लोग डरते हैं, इसे इंटर्व्यू से लेटेड, और रिजूम से लेटेड, क्या क्या चीज़े होनी चीज़, क्या नहीं होनी चीज़, किस परकार से चीज़े face करनी होगी, तो आपको ध्यान रखना है, कि जो fear होता है, वो पूरी तरह से different, लोग के mind में काम करता है, तो इस तरह से आपको ध्यान रखना हो, किस परकार से हम लोग को प्रॉस्पेक्ट भी हमें समझा सकते हैं, कि किस परकार से वो overcoming कर सकते हैं, fear से हट सकते हैं, तो उनके अपने experience हम बता सकते हैं, जो होता है, किस परकार से फेरिंग होती है, या फिर हम completely interview देते हैं, तो किस तरह से चीज़ी हाँ पर हम face करते हैं, तो यहाँ पर आप completely fair की highlights के वारें बात कर सकते हैं, साथ ही साथ, किस परकार समय से overcome हो सकते हैं, बहार निकल सकते हैं, अपने बिजनेस टू बिजनेस टू बिजनेस के लिए अगर आप बिजनेस से कुछ मंत्र देना चाहते हो या फिर अच्छी information देना चाहते हो, तो बहुत से audience आप से जुड़ने लगती है, इसी के साथ ही किस परकार के हम इसी टिप दे सकते हैं, यह पूरे successful marketing बनाने के लिए क्या इसी तीन चीज़ होगी जो marketing expert हमें बना सकती हो, क्या इन लोगों से क्या इसी चीज़ है जो हमें marketing में या फिर बिजनेस में उन चीज़ों का avoid करना चाहते हैं, यह सभी के बारे में हम talk to talk completely connection करते हैं, completely यहाँ पर अपना connection विल्ड करते हैं, और अपनी business related यहाँ लोगों को share करते हैं, तो इस तरह से business मत्रम बोल सकते हैं, कि आप अगर खुद का अपना platform यहाँ पर create हो चुका है आप अपनी audience को यहाँ पर business tips दे सकते हो, जिससे के through वह आप से completely engage हो पाएगा, चलिए next and 19, try posting of one liner, अक्सर कहा जाता है जो भी आप posting करें, क्या आप अपनी audience के लिए सबसे बढ़िया one liner की पगाल की चीज़ आप रख सकते हैं, तो इसके वारे में सोचिए देने से साथ, आप उस post पर जाएगे और LinkedIn profile पर चाहिए देने सी बाद, आप अपने authentic way में यहाँ पर clean way में आपके बलनाइनर पॉस्टिंग कीजिए, तो आप completely देख पाऊई किस तरह से लोग को सबसे बलनाइनर पॉस्टिंग पर संद आती है, then next and last is creative LinkedIn post ideas share our short stories, आपको यहाँ पर एक LinkedIn post ideas यही है, कि आपको यहाँ पर short stories यहाँ पर share करने हो लोग के बीच में, तो हम क्या क्या चीज़े share कर सकते हैं, तो इस चीज़ के वाले में ध्यान रखना होगा, आपको यहाँ पर manage करना होगा, engaging stories अपने audience को engage करने के लिए, कि कौन-कौन सी नहीं competitors यहाँ पराने जो लोगों नहीं पर profile क्रेट करें रहे हैं, और बहुत से लोग उनसे connect होते हैं, जिस चीज़ का आपको ध्यान रखना यहाँ पर completely आप लेंडिन पर stories को share करते रहना है, short stories यहाँ पर short होने चाहिए, जो completely short भी हो, completely बहुत अच्छी knowledge लोगों को देने लगी, तो I hope कि आपको completely एक नहीं दोने टॉन्टी चीज़े पसंद आई होगी कि किस पकार से हम लीडियें पर post कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़े post कर सकते हैं, उस ideas उस tips के बारे में आपको completely पता चला होगा, I hope कि आप जरू इन टॉन्टी में से कुछ चीज़ों को जरू completely करके देखोगी, बीश्य लवेश, Thank you so much.